दोस्तों सब्सक्राइब करें और इस बैल आइकन को दबाएं और पाएं वीडियो सबसे पहले मैं भारत को भारती अता की मानमिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूँ उस काम में लगा हूँ इसी तरह से आपके शरीम है अगर शुगर की बीमारी है डाइबिटीज की बीमारी है तो उसको ठीक करने के लिए भी दबाएं पान में आपके घर में दे रखती है डाइबेटीज की वीमारी की क्या दवा है, थोड़ा आप मेथी दाना नीजिये, उसको पीस कर पाउडर बनाईज़े, मेथी दानी के साथ थोड़ा करेला, करेले को भूप में सुखा कर उसका पाउडर बनाईजे, फिर आपके घर में जामूं की गुटली अगर मिले तो जामूं की गुटली को पीच कर उसका पाउदर बनानेगे और जामूं की गुटली घर में ना मिले तो जामूं की गुटली का पाउदर, करेले का पाउदर, मेजिदाने का पाउदर फिर नीम के पेड़ पर एक निम्बॉली में गुठली होती है उस नीम की निम्बॉली की गुठली को पीस कर उसका भी पाउदर बना लिए और थोड़ी देर पहले मैंने बताया बेल पत्री के पेड़ पर जो पत्ते मिलते हैं वो पत्तों को सुखा कर उसको भी पीस कर पाउ पाउडर बना लिया, फिर हमने जामन की गुठी को पीस कर पाउडर बना लिया, फिर मीम की निम्बॉली की गुठी को पीस कर पाउडर बना लिया, फिर करेले को पीस कर उसका पाउडर बना लिया, अब ये पांच दवाएं हैं, इसमें और एक दवा मिला ली है, उसको कहते ह गुड़ मार गुड़ मार एक दवा है जो भार के मूझ में उतलब्द है और बाजार में किराने की दुकान के मिल जाते हैं तो गुड़ मार पीस लिया और बाकी ये पांच दवाएं पीस लिए इनको लगवग बरावर मात्रा में मिलाकर एक शीशी में भरकर रखने की ये डाइविटी इसकी बहुत अच्छी दवा है अब इस दवा को खाईए एक चमच गरम पानी के साथ सुबै और एक चमच शाम क और नियमित रूप से अगर आपने ये दवा देना शुदू किया खाने से लगवग एक घंटे पहले तो ये दवा से आपकी शुगर आपकी डाइविटीज हमेशा के लिए ठीक हो जाए और अगर आप सामन्य रूप से ये दवा खाते हुए प्राणायाम करें सुबै मिलूम और कपाल भाती आदे आदे घंटे तो आपकी शुगर और जंदी ठीक हो जाए और मेरा निविजन है कि जब आप तो ठीक हो जाए सामन में हो जाए तब आप ये दवा बन कर दीजेगा प्राणायाम चालू रशेगा तो प्राणायाम की मदद से जिन्दगी भर दोस्तों सबसे पहले तो चैनल सबस्क्राइब करें फिर लाइप कमेंट और शेयर करें और हां हमारा एंडरोड एप डाउनलोड करना ना भूले